हेलो फ्रेंड, नमस्कार, मैं निशा सिंह फिर हाजिर हूँ लाइब्रेरी के फील्ड में कुछ नए अपडेट के साथ। तो ये जो अपडेट है DRDO की ओर से है। DRDO ने मॉक टेस्ट आप लोगों के लिए प्रोवाइड की है ताकि आप फेमिलियर हो जाएं और आपको आइडिया मिल जाए कि किस तरह से एग्जामिनेशन में आपको एग्जाम देनी है, आपको अपनी पेपर देनी है, क्योंकि 14 नवंबर से आपका एग्जाम स्टार्ट होने वाला है। तो एडमिट कार्ड भी जारी कर दी गई है STA B के लिए, यानी कि सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट के लिए जो हम लोगों ने फॉर्म भरा था उसकी एडमिट कार्ड जारी कर दी गई है। इसके ऊपर भी मैंने अपनी चैनल पर वीडियो अपलोड की है। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी है और एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं किया है, जो वीडियो की लिंक है मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दूंगी। स्टेप बाय स्टेप मैंने वहां पर बताया है कि कैसे आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करनी है, तो वहां से आप देख करके स्टेप बाय स्टेप कैसे डाउनलोड करनी है आपको आइडिया मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप राइट साइड में देख सकते हैं click here to mock test for computer based test, यानी कि यहाँ पर आपको मॉक टेस्ट प्रोवाइड की गई है ऑर्गेनाइजेशंस की ओर से, DRDO की ओर से, ताकि आप फेमिलियर हो जाएं। बेसिकली ये इसलिए प्रोवाइड की जाती है ताकि जो भी स्टूडेंट न्यू है, अभी तक सीबीटी टेस्ट एक बार भी लाइफ में नहीं दिया है, तो उन्हें बहुत टेंशन होती है कि पता नहीं किस तरह से एग्जाम होता है कंप्यूटर पे, या फिर वो फेमिलियर नहीं है कंप्यूटर के साथ, तो उन्हें बहुत ज़्यादा टेंशन होती है। तो इसलिए जो इंस्टीट्यूट होता है या कोई भी ऑर्गेनाइजेशंस है वो मॉक टेस्ट प्रोवाइड करती है। सभी नहीं करते हैं बट कुछ कुछ होते हैं जो मॉक टेस्ट प्रोवाइड करते हैं, जिससे कि आप फेमिलियर हो जाएं कि एग्जाम कैसे देना है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए start the exam, candidate login, submit. यहाँ पर जो मीडियम कोड है यहाँ इंग्लिश ही है। यहाँ पर देखिए ऑप्शंस नहीं दे रहा है चेंज करने का, बट इससे आप पैनिक मत होइए। जहां आप एग्जाम सेंटर पर देने जाएंगे, जो आपका मेन पेपर आप देने जाओगे, तो वहां पर आपको बाइलिंगुअल देखने को मिलेगा पेपर, हिंदी और इंग्लिश दोनों में पेपर रहेगा। यहाँ पर जो सैंपल प्रोवाइड की गई है DRDO द्वारा वो इंग्लिश में ही की गई है, इसलिए यहाँ पर हम लोग एबल नहीं है हिंदी करने में। ठीक है, कंफर्म करते हैं। यहाँ पर हमने कंफर्म किया। उसके बाद यहाँ पर कैंडिडेट के लिए इंस्ट्रक्शंस दिया हुआ है। इंस्ट्रक्शंस को आप एक बार अच्छे से रीड कर लें, आपकी सारी डाउट जो एग्जामिनेशन से रिलेटेड है यहाँ पर क्लियर हो जाएगा। ठीक है, 90 मिनट का आपका एग्जाम होगा, 3 शिफ्ट में ये एग्जाम है, आप देख सकते हैं। कुल जो अंक है 120 प्रश्न यहाँ पर रहेंगे, 120 प्रश्न 120 अंक के होंगे। ठीक है, हर प्रश्न के लिए आपको एक अंक मिलेगा। ठीक है, और यहाँ पर कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। ठीक है, इसके अलावा इंस्ट्रक्शंस काफी बड़ा है, आप एक बार अच्छे से चेकआउट कर लीजिएगा।
यहाँ पर एक चीज और, जो ग्रीन साइन यहाँ पर आपको दिख रहा है, यहाँ पर जब आप एग्जाम देंगे तो वहां पर आपको थ्री बॉक्स दिखेगा, ठीक है। वहां पे जो ग्रीन दिखेगा उसका जिसने आपने अटेम्प्ट कर लिया क्वेश्चन वो ग्रीन होगा, जिसका जवाब आपने दे दिया। और आपने प्रश्न का उत्तर नहीं दिया है और समीक्षा के लिए चिन्हित किया है वो येलो दिखेगा। और आपने प्रश्न का उत्तर दिया है लेकिन समीक्षा के लिए चिन्हित किया है तो पर्पल कलर का दिखेगा। उसके बाद जिसका आंसर आपने नहीं दिया है वो आपको व्हाइट कलर का दिखेगा, ठीक है। उसके बाद कृपया ध्यान दें, जिन प्रश्नों का उत्तर दिया गया है और समीक्षा के लिए चिन्हित किया गया है उन प्रश्नों का केवल तभी तक उत्तर दिया गया प्रश्न माना जाएगा जब तक अभ्यर्थी चयनित विकल्प इरेज नहीं करते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद यहाँ पर इसको स्टार्ट करते हैं। हाँ, तो यहाँ पर हमारा सैंपल क्वेश्चंस ओपन हो गया। तो फर्स्ट क्वेश्चन जैसे यहाँ पर पूछा जा रहा है, सपोज हमने यहाँ पर ऑप्शन ए सिलेक्ट किया और नेक्स्ट क्वेश्चन कर दिया। इसका मतलब यहाँ पर आप देखिए अटेम्प्टेड, आपने एक अटेम्प्ट कर लिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है यहाँ पर, उसको मैंने यहाँ पर टैग कर दिया, ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन कर दिया। इसका मतलब है कि आपको जब समय मिलेगा, टैग का मतलब बेसिकली इस एग्जामिनेशन में है कि आपने ये क्वेश्चन को टैग करके रखा है कि बाद में इसकी समीक्षा करिएगा, अभी आपके पास टाइम नहीं है, जब टाइम मिलेगा तो इस पे थोड़ा समय देकर हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, उसके बाद इसको हमने सिलेक्ट किया, ये इरेज का भी ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। उसके बाद अगर हमने नेक्स्ट कर दिए, ठीक है, तो यहाँ पर आपको दिख रहा है अनअटेम्प्टेड थ्री, यानी कि आपने तीन क्वेश्चंस के जो उत्तर है वो अटेम्प्ट नहीं किए, एक का दिए, एक टैग किए, ठीक है। उसके बाद ये सपोज कि ये क्वेश्चन को मैंने बी सिलेक्ट किया और नेक्स्ट कर दिया, टैग किया, ठीक है, यानी कि इसमें आप चयनित चयन किए एक क्वेश्चन, लेकिन इसकी भी आपको समीक्षा करनी है, इसमें आपने क्वेश्चन सिलेक्ट नहीं किया, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जब आप स्क्रीन पे जाएंगे तो आपको चार ऑप्शन दिखेगा वहां पर, जिसका आपने उत्तर दे दिया वो ग्रीन दिखेगा आपको, अटेम्प्टेड। आपका समीक्षा करेंगे लेकिन आपने कोई भी प्रश्न चयन नहीं किया वो आपको येलो दिखेगा। पर्पल जिसमें आपने क्वेश्चन सिलेक्ट किया लेकिन उसकी समीक्षा कीजिएगा तो वो आपको वहां पर्पल दिखेगा, और जो क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट नहीं किया वो आपको व्हाइट कलर का दिखेगा। तो इस तरह के एग्जाम होंगे आपके, ठीक है। उसके बाद सबमिट है, यहाँ पर सबमिट करनी है।
प्रीव्यू एंड सबमिट, ठीक है, ऑप्शन आपको दिखेगा। जब आपने सारे प्रश्नों का उत्तर आप कर देंगे उसके बाद प्रीव्यू एंड सबमिट का ऑप्शन दिखेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सबमिट कर देनी है, ठीक है। इस तरह से सबमिट हो जाएगा आपका एग्जाम। तो गाइज यही प्रोवाइड की गई थी DRDO की ओर से मॉक टेस्ट। तो जो भी स्टूडेंट बेसिकली यहाँ पर जो स्टूडेंट नए हैं सीबीटी के लिए उनके लिए प्रोवाइड की गई है, फेमिलियर होने के लिए, उनको एक आइडिया हो जाए। तो एडमिट कार्ड भी जारी कर दी गई है, आप डाउनलोड कर ले जल्द से जल्द। और मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, मैंने बताया है स्टेप बाय स्टेप कैसे डाउनलोड करनी है। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि लाइब्रेरी से रिलेटेड कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।